नमस्कार दोस्तों ये लोकल स्नैक्स आज कल के छोटे छोटे बच्चों की बहुत ही पसंदीदा चीज बन गई है। लेकिन उन्हें ये नहीं पता होता है कि वे अपने बच्चों के स्वास्थ के साथ क्खिलवार कर रहे हैं। इतने गंदे तरीके से बनाया जाता है ये आपके पफ कॉंज मशीन से निकलने के बाद सीधा जमीन पर मिट्टी में गिर रहे हैं नीचे कोई भी बरतन नहीं है और इससे भी जादा हैरानी की बात तो ये है कि ये भाई साफ इस पर जूता पहन के खड़े हैं इसके बाद य ये चीज यहां से उठाके पैक होके दुकान पर लाई जाएगी और इसे आपके छोटे-छोटे बच्चे खरीद कर खाएंगे हाली में एक गंभीर मामला सामने आया था एक बच्चे ने रेगुलर एक साल तक जादा मात्रा में ये लोकल पफ स्नैक्स खाए और उसके बाद उसके पेट की सरजरी करवानी पड़ी थी एक्च्चूल में होता क्या है कि जब बच्चे इनका सेवन जादा मात्रा में करने लगते हैं तो उन्हें भूक लगनी बंद हो जाती है ये बच्चे इन लोकल स्नैक्स के आदी हो जाते हैं जैसे एक शराबी शराप का वो हमेशा इन्हें खाने की जित करने लगते हैं घर यही पर खथ्म नहीं होती है दोस्तों, इन स्नाक्स में आर्टिफिशल फ्लेवर यूज होते हैं जैसे की टेंगो टमैटो, मिंट, तीखा तड़का और भी बहुत सारे, इनके अलावा इनमें आर्टिफिशल फूद कलर भी डाले जाते हैं, इनें आर्टिफिशल फूद घा जाता है इसका हमारी हेल्थ पर बुरा प्रभाव पड़ता है अगर हम लंबे समय तक यह ले तो हमें बहुत सारी समस्याएं हो सकती हैं और बच्चों को भी बुरी तरह प्रभावित करता है यह आर्टिफीशल कलरिंग इसके बच्चे में हाइपर सैंसिटिविटी हाइपर और अनफेवरेबल बहेवियर जैसी समस्याएं हो सकती है इन लोकल स्नैक्स में से ज्यादा तर स्नैक्स तल कर बनाये जाते हैं यह डीफ्राई किये जाते हैं और इसके लिए बढ़ियां तेल का यूज तो किया नहीं जाता होगा खुद ही देख लीजिए अब ऐसे खराब यूज करते हैं जिससे आपको कॉलेस्टरोल, हार्ट अटैक, पेट और लीवर और किडनी से जुड़ी गंभीर समस्याएं हो सकती हैं तो दोस्तों अपने वच्चों को इन खतरनाक चीजों से दूर रखिए उन्हें घर का अच्छा और स्वस्त खाना खिलाईए आपको य जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और ऐसी ही खास जानकारियां पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूलें आज की वीडियो में इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में तक तक के लिए स्वस्त रहिए मस्त रहि झाल झाल